खेसारी लाल यादव के सिर पर जो इस वक्त खतरा मंडरा रहा है उसके पीछे पवन सिंह का हाथ बताया जा रहा है। अब भाई खेसारी अगर कुछ भी करेंगे, यूं कह ले कि खेसारी इस वक्त अगर छींकते भी हैं तो उसका कारण पवन सिंह ही हो सकते हैं। तो चलिए हम बताते हैं क्या कारण है जिसकी वजह से पवन सिंह को टारगेट किया जा रहा है और खेसारी के फैंस बहुत कुछ कह रहे हैं सोशल मीडिया पर। उसके पीछे कारण ये है कि ग्लोबल म्यूजिक जंक्शन के जो मालिक हैं वो है राजकुमार सिंह। अब आप समझ सकते हैं राजकुमार सिंह हैं तो पवन सिंह से क्या रिश्ता होगा, नहीं रिश्ता है भी तो रिश्ता बना लिया जाएगा। अब किन कारणों की वजह से ग्लोबल म्यूजिक जंक्शन वाले को लोग ये कह रहे हैं कि वो पवन सिंह के इशारे पर काम कर रहे हैं। यहाँ ग्लोबल म्यूजिक जंक्शन और पवन सिंह में संबंध बताया जा रहा है। खैर इस पर हम बाद में आएंगे, हम मेन मुद्दे पर आते हैं। एक्चुअली ग्लोबल म्यूजिक जंक्शन से खेसारी का एक करार हुआ था। ये करार दो सालों का था और इसके लिए ग्लोबल म्यूजिक जंक्शन ने जब ये करार किया था, जब ये कॉन्ट्रैक्ट किया था, तो दो करोड़ रुपए खेसारी लाल यादव को बतौर कॉन्ट्रैक्ट साइन उन्होंने दे दिया था और ये कहा था कि दो साल के अंदर उनकी और बाकी रकम चुकाई जाएगी। ये कहा जा रहा है कि करार 10 से 12 करोड़ रुपए में हुआ था, जिसमें से ग्लोबल म्यूजिक जंक्शन को अभी 10 करोड़ रुपए देने बाकी हैं खेसारी लाल यादव को। और ये जो दो साल का कॉन्ट्रैक्ट है अभी ये कंप्लीट भी नहीं हुआ है। और इसमें ये मेंशन किया गया था कि छः कंपनियों के अलावा, ग्लोबल म्यूजिक जंक्शन को छोड़कर छः कंपनियों के अलावा अगर खेसारी कहीं और बाहर गाना गाते हैं तो उन कंपनियों को, उन म्यूज़िक चैनलों को कॉपीराइट या फिर स्ट्राइक जाएगा। वो छः कंपनियां ये थी, पहली तो विंध्यवासिनी, दूसरी आदिशक्ति, तीसरी हम भोजपुरी, चौथी स्पीड रिकॉर्ड भोजपुरी, पांचवी खेसारी म्यूज़िक वर्ल्ड और छठी एस आर के म्यूज़िक। यानी ये छः कंपनियों को छोड़कर अगर Khesari Lal Yadav global music junction के अलावा कहीं गाना गाते हैं तो उस पर स्ट्राइक या फिर कॉपीराइट जाएगा। वो कॉपीराइट और स्ट्राइक कौन लगाएगा? Global music junction. तो अब आप ये पूरा माजरा समझ चुके हैं। अब अन्नपूर्णा फिल्म्स पर जो लगातार कॉपीराइट और स्ट्राइक आ रहा है वो सिर्फ इसी सब चीज़ों का नतीजा है। अब खेसारी लाल यादव की टीम अपना रिप्लाई क्या दे रही है, ये कह रही है इन आरोपों को लेकर कि पवन सिंह के इशारे पर ये सब कुछ हो रहा है। दूसरी बात ये कही जा रही है कि ग्लोबल म्यूजिक जंक्शन वाले ने अभी तक पूरा पैसा नहीं दिया है, इसलिए खेसारी कहीं और गा रहे हैं। तीसरा जो रीज़न दिया जा रहा है वो ये दिया जा रहा है कि 40 लाख का अब तक का नुकसान हो चुका है खेसारी लाल यादव को, और इसकी सबसे बड़ी वजह है ग्लोबल म्यूज़िक जंक्शन का जो कॉन्ट्रैक्ट। अब आप इन सब चीज़ों को लेकर मीडिया में खेसारी की तरफ से बहुत सारी अफवाहें फैलाई जा रही हैं। खेसारी की जो टीम मेंबर हैं वो लगातार कई अफवाहें फैला रहे हैं और उन अफवाहों में एक अफवाह ये भी है, पवन सिंह के इशारे पर ये सब कुछ हो रहा है, नहीं तो ये सब कुछ होता ही नहीं। आप क्या कहेंगे हमारे कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए, साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिए।